कि यदि आप रेगुलर सेवका सेवका इस्तेमाल करें यदि आपको गट से संबंदित कोई समझ्चा है एसेल का सेक्रीशन कम है इंडाइजेशन है आपको बीपी लो रहता है आपको कम एनर्जी लगती है आपको फॉंक्शनल वीकनेस रहती है और पेट में कोई न कोई डिस्टरबेंस लगातार बना रहता है आपको भूक कम लगती है खाना नहीं पचता है आपको वीट रिडियूस हो रहा है हेर फाल हो रहा है आपको स्किन की कोई प्राब्लम है या फिर आपको ओबिसिटी है फैटी लिवर है तो इन सब प्राब्लम्स में आपके पास एक नीचरल बेस्ट हॉम रेमिडीज है वो आपको मदद कर सकती है और इसके जो क्लिनिकल ट्राइल्स हैं वो हमें बताते हैं कि यदि सेव के सिर्के का सही इस्तेमाल आप समझ लें और सही से यदि आप उसको इस्तेमाल करें तो सेव के सिरके से आपका दिल की विमारी, दिमाग की विमारी, मुटापा, पेट की प्रॉब्लम्स, कॉंस्टिपेशन, ब्लोटिंग, एसिटिटी, कम भूक लगना, ये सब ठीक हो सकते हैं और ये क्लिनिकली ट्रायल से चीज़ें बिलकुल प्रूवन है तो आप इस वीडियो को देखिए, समझने की कोसिस करिए और सिरके का, सेव के सिरके का, राइट यूज समझने की बहुत जरूरत है क्योंकि देखो सेव का सिरका एक बहुत अच्छी मेडिसन तो है लेकिन उसका गलत इस्तेमाल आपको काफी कुछ हानी भी पैदा कर सकता है उसके अपने साइट इफेक्ट भी होते है तो उसका सही सिरका के लिए 200 अमेल और 250 और 300 अमेल भी रख सकते है आप पानी में उसको डिजॉल्व करिए और ड्रिंक कर लेजिए यदि आपको वो acidic लगता है बहुत तीखा लगता है तो एक चमच सेव का सिरका एक चमच आप सहथ उसमें dissolve कर लीजे और morning में आप empty stomach उसको पी लीजे और empty stomach पीने का मतलब ये है कि आप एक घंटे तक सेव का सिरका पीने के बाद कुछ भी ना खाएं कुछ भी ना पी अब ये करता क्या है अब इसके हम benefit की बात करते हैं कोई भी pocket friendly आप brand देख लीजे सेव का सिरका आज कल freely available है वैसे मैं तो सबको ये advice करता हूँ कि आप एक सेव कंजूम कर लीजे वो भी बहुत अच्छा option है morning में empty stomach सेव खाना या पपीता खाना या फिर lemon water लेना या आपका सेव का सिरका लेना ये एक बहुत अच्छी healthy practice है ये एक बहुत अच्छी best medicine है एक पेट के लिए अमरित रूपी ये medicine है तो ये आपको काफी हद तक लगबग पेट की 90% problems में और health की दूसरी problems में less and more ये condition improve होगा overall health improve होगी तो सबसे पहला इसका benefit ये है कि ये HCL के secretion को regulate करता है यानि जिनको बहुत जादे कम HCL का secretion है तो उसके secretion को ये बढ़ाने में मदद करेगा जिल लोगों को indigestion है उनके indigestion को regulate करेगा तेको हमारे पाच कुछ natural remedies हैं जिसमें सिब तीन best natural remedies हैं gut के HCL के secretion को regulate करने के लिए inflammation को कम करने के लिए पहली remedy है आपकी best remedies save का सिर्का दूसरी remedy है ginger जिनजर आपका inflammation को gut की यानि intestine की जो inflammation होती है और जो whole body की muscles की bonds की nerves की जो inflammation होती है उसको कम करने में मदद करता है इविन नई research से यह पता लग रहा है कि ginger का यह रिसाही इस्तेमाल किया जाए तो आपके brain और आपके दिल यानि nerves की जो आपकी problem है दिल की जो नलिया है और जो आपके दिमाग की नलिया है उन दौनों के ही inflammation में को कम करने में मदद करता है और blood के flow को regulate करता है यानि बढ़ात एक piece मतलब एक जो उसका 20 होता लहसन का वो रखिये उतना ही आप अधरक रखिये प्लस आप में आप उसके अंदर पुदीना और कुछ दूसरी चीज़ां add कर सकते हैं और उसके अंदर उतनी ही amount में आप curd रखिये यानि अच्छी fresh green हरी चटनी बना लीजे जिसमें आपका लहसन हो जिसमें आपका अधरक हो ये आपके पेट के अंदर SCL के secretion को और जो आपका bacteria का यानि bad and good bacteria का जो ratio है उसको ठीक करने में मदद करता है और जो bad germs और या फिर आपके पेट में जो कीडे होते हैं कि जो की आपको allergy के लिए या skin dry करने के लिए या दूसरी problems के लिए ज ginger की हरी chutney बहुत अच्छा रॉलपले करती है safe का सिर का बहुत अच्छा रॉलपले करता है अब हम save के सिरके के दूसरे फायदे समझ लेते हैं यह आपका GI flora है उसको regulate करता है उसको चार्ड़ करता है उसको energetic मनाता है आपके pancreatic function को improve करता है liver kidney के function को improve करता है और GI motility को improve करता है जिससे की आपका constipation और digestion की जो indigestion की जो समझ्चा है वो ठीक हो जाती है गट microbes को normalize करता है जो bacteria की bad way bacteria की growth है उसको reduce करता है H pyloric का जो मसला है उसको काफी हद तक deal करने में मदद करता है तो जिनको H pyloric है वो लोग भी ले सकते हैं लेकिन make a not IBS वाले patient सेव का सिर्का बेद डॉक्टर के consultation से ही कंजूम करें जिन लोगों को ulcer है वो भी सेव का सिर्का डॉक्टर के consultation ही लें दो ऐसी condition है जिन में में सेव के सिर्के को recommend नहीं करता क्योंकि देखाए जाता है कुछ patient में जलन पैदा हो सकती है कुछ patient में दर्द हो सकता है तो जिनको IBS है डाइग्नोस्ट IBS का problem है जिनको जल्दी जल्दी illusion होता है या जिनको bleeding है फिजर है पाइल्स है भगंदर है ये लोग सेव का सिर्का अबोइड करें या फिर यदि consume भी करें तो डॉक्टर के consultation से जिन लोगों को ulceration है वो mouth में हो या फिर आपके gut के किसी भी हिस्से में हो या फिर anorectal reason में हो जिनको ulcer है जिनको छाले है जिनको जखम है जिनको बहुत जादे जलन होती है तीका खाने पे वो सेव का सिर्के का consumption और जिंजर वाली चटनी डॉक्टर के recommendation से ही लें अब ये constipation को relieve करता है इसके अंदर एक gut के जो pH है उसको normal करने की ability होती है migraine में ये काफी मदद कर सकता है और ये जो stone होती है आपको gall bladder stone उसको reduce करने में मदद करता है plus anti-cancer properties हैं सेव के सिर्के के अंदर क्योंकि GI environment को normal रखता है regulate करता है antibacterial antiseptics और antacid वाली properties हैं सेव के सिर्के में इसलिए ये एक best tonic है best medicine है आपकी health के लिए तो आपको यदि इस तरह का कोई issue है तो आप morning में सेव के सिर्के का consumption करें लेकिन right dose लें और यदि आपको उससे तीखापन लगता है जलन होती है तो आप उसके अंदर एक चमच honey के साथ उसको consume कर सकते हैं that will very helpful and the good for your gut health